Welcome to LEARNING LOCUS. SSC CGL के लिए ANTOYMS SYNONYMS का जो लेक्चर प्रस्तुत किया जा रहा है, इसमें आज 11 से 20 तक कंप्लीट किया जाएगा। 10 क्वेश्चंस होंगे। तो आज का पहला क्वेश्चन 11th नंबर आपके सामने है। वर्ड है leverage, L E V E R A G E, leverage. इसको दो बार में हम प्रोनाउंस करेंगे, लेव और फिर दूसरी बार में रेज, लेवरेज। इस लेवरेज वर्ड की सिनोनिम हमें सिलेक्ट करनी है जो फोर ऑप्शंस दिए गए हैं नीचे, इनमें से लेवरेज की सिनोनिम क्या होगी। तो सबसे पहले लेवरेज, इसको मैं लिख देता हूँ लेवरेज। लेवरेज की हिंदी होती है प्रभाव, प्रभाव। तो अब इस वर्ड का आप आराम से निकाल सकते हैं सिनोनिम क्या होगा। इसके लिए भी सारे का हिंदी मीनिंग चाहिए। पहला है कंक्लूजन, मतलब आप जानते हैं कंक्लूजन का मतलब सारांश, सारांश, राइट। देन वीकनेस, वीकनेस का मतलब पता है आप सबको, इसलिए इसका प्रोनाउंसिएशन नहीं लिखूंगा, मतलब स्टोरी। फिर है इन्फ्लुएंस, इन्फ्लुएंस, इन्फ्लुएंस का मतलब होता है प्रभाव, प्रभाव। और लास्ट वन है सजेशन, सजेशन, सजेशन का मतलब होता है सलाह। तो आप अब बताइए कि लेवरेज इसकी हिंदी है प्रभाव, इस वर्ड के लिए इन चारों में से कौन सा सिनोनिम होगा? Definitely answer will be C. तो सी इसका आंसर है। लेवरेज पढ़ते हैं, लेवरेज का मीनिंग जो यहाँ प्रभाव है ना, लेवरेज का एक और मीनिंग होता है लाभ उठाना, लाभ उठाना। लेवरेज का अधिक प्रयोग लाभ उठाना मीनिंग के लिए होता है, ध्यान रखिएगा। लेकिन लेवरेज का मीनिंग प्रभाव भी होता है यह, right. Moving to question number word integrate, I N T को पढ़ते हैं इंट और जी आर टी को ग्रेट। I N T को इंटी या इंटे नहीं पढ़ते, इंट ही उसका प्रोनाउंस करते हैं इसको, इंट और फिर ग्रेट। इंटीग्रेट का बताना है सिनोनिम क्या होगा, पर्यायवाची शब्द चारों में से जो दिए हैं क्या होना चाहिए। तो सबसे पहले इंटीग्रेट, इसको मैं लिख देता हूँ आप इंटीग्रेट। इंटीग्रेट का मतलब होता है शामिल करना, इंटीग्रेट का मतलब होता है शामिल करना, राइट, या समाहित करना, शामिल करना या समाहित करना, ये हो गया इंटीग्रेट का मीनिंग। अब है डिस्ट्रीब्यूट, डिस्ट्रीब्यूट का मतलब जानते हैं आप सब, इसका मतलब होता है बांटना। फिर है S S I M I को पढ़ते हैं सिम, असिम, और एल ए टी को लेट, असिमलेट। असिमलेट का मतलब होता है सम्मिलित करना। इसका होता है सम्मिलित करना। इसका प्रोनाउंसिएशन भी लिख दे रहा हूँ, असिमलेट। असिमिलेट नहीं पढ़ना है आपको, असिमलेट पढ़ना है, आई साइलेंट होता है। Then disburse, disburse, disburse का मतलब होता है भुगतान करना, पैसा देते हैं ना मेहताना के रूप में, वही भुगतान करना। Then separate का मतलब पता है आप सबको, मतलब होता है बांटना। तो आप बताइए अभी इंटीग्रेट जिसका हिंदी है समाहित करना, सम्मिलित करना, मिलाना, उसका क्या हो सकता है SYNONYM? डेफिनेटली बी होगा assimilate. This will question number thirteenth. Thirteenth is what is ponder. Ponder का हमें सिलेक्ट करना है, SYNONYM क्या होगा, पोंडर का SYNONYM क्या होगा हमें बताना है। तो सबसे पहले पोंडर का मीनिंग पता होना चाहिए। पोंडर का मीनिंग होता है विचार करना, हिंदी मीनिंग है विचार करना। अब जो फोर ऑप्शंस हैं बताइए इनमें कौन सा होगा जिसका मीनिंग विचार करने जैसा होगा ऑप्शन। तो पहला है टर्मिनेट। टर्मिनेट का मतलब होता है बर्खास्त करना, बर्खास्त करना, ठीक है। फिर है सेलिब्रेट। सेलिब्रेट का मतलब होता है मनाना या उत्सव मनाना कह दीजिए, उत्सव मनाना, सेलिब्रेट। फिर है एजिटेट। एजिटेट का मतलब होता है आंदोलन करना, एजिटेट का मतलब आंदोलन करना। फिर है मेडिटेट। मेडिटेट का मतलब होता है चिंतन करना, चिंतन करना, ठीक है। मेडिटेट तो इजी है उच्चारण करने के लिए, इसको एजिटेट को एगिटेट मत, मत पढ़िएगा, इसलिए मैं लिख दे रहा हूँ एजिटेट। एजिटेट का मतलब होता है आंदोलन करना। तो अभी पोंडर का क्या हो सकता है SYNONYM? तो इसका हो सकता है डी नंबर, चिंतन करना। चिंतन करना मतलब विचार करना होता है। तो this is thirteenth question, answer is thirteenth D. Next question is fourteenth number, what is bang? B A N G, bang का पूछ रहा है SYNONYM क्या होगा। ध्यान दीजिए लेक्चर जो है SYNONYM ANTOYMS का है, तो SYNONYM कब आएगा ANTOYMS कब आएगा मुझे भी नहीं पता है, लेकिन अभी तक लगातार SYNONYM ही आया है, देखते हैं कब तक आता है। बैंग, बैंग का SYNONYM बताना है, बैंग का SYNONYM क्या होगा। तो SYNONYM तो तब बताएंगे जब इसका हिंदी मीनिंग पता हो आपको। बैंग का जो मीनिंग होगा SYNONYM के लिए यहाँ पे, इसका मीनिंग होगा मारना, मारना, ठीक है। देखिए अब words option actually ride, beat, rang, sang. Ride मतलब सवारी करना, ये पता है आपको। बीट मतलब मारना, ये पता है आपको। रिंग का सेकेंड फॉर्म होता है रिंग, घंटी बजाना, उसका होता है रैंग, सेकेंड फॉर्म है। सिंग का सेकेंड फॉर्म सैंग है। तो आप बताइए कि बैंग का, जिसकी हिंदी है मारना, इसका क्या हो सकता है इन चारों में से आंसर एज सिनोनिम? तो बीट होगा इसका आंसर, तो बीट होगा। बहुत इजी है इसलिए कुछ लिखा नहीं। फिफ्टींथ नंबर वर्ड है E X X P U N G punge, expunge. Expunge का बताना है ANTOYMS, उल्टा मीनिंग का वर्ड बताना है एक्सपंज का। पहला स्टेप होता है SYNONYM ANTOYMS के लिए कि वर्ड का क्या बताना है, इस पर फोकस कर ले, ANTOYMS बताना है और फिर ऑप्शंस उसके बाद देखना। ऑप्शंस अब आ गए। एक्सपंज का मतलब होता है मिटाना, मैं लिख दे रहा हूँ इसका उच्चारण भी और हिंदी मीनिंग भी। एक्सपंज मतलब होता है मिटाना, ठीक है। अब बाकी जो ऑप्शंस है उसका मीनिंग, इसे कहते हैं ड्रॉ। ड्रॉ का मतलब होता है खींचना, ठीक है। वाइप, वाइप का मतलब पता है आप सबको, पोंछना। फिर है ओ और फिर मीट, ओमिट, ओमिट का मतलब होता है मिटाना। और फिर ऐड, ऐड का मतलब होता है जोड़ना। तो आप बताइए इन चारों में से जो वर्ड है मेन एक्सपंज, जिसकी हिंदी है मिटाना, मोस्ट अप्रोप्रिएट ANTOYMS कौन सा हो सकता है? मिटाना मतलब कम करना, तो यहाँ पे जोड़ना, अधिक करना, जोड़ना इसका आंसर होएगा, हो गया D number correct answer. Sixteenth number question, इसका उच्चारण आपको करने सीखना है ठीक से। ओ को ओ को ओ पढ़िए और दूसरी बार में बी ई ए सी को पढ़ना है, क्या पढ़ना है? बीस, बस इतना ही वर्ड हो गया ओ बीस। और कुछ मत पढ़िएगा, बहुत कुछ पढ़ सकते हैं इसको उल्टा पुल्टा, आपको पढ़ना है ओबीस। ओबीस की हिंदी होती है मोटा। अब इस वर्ड का, ओबीस का ANTOYMS बताना है हमें, विपरीत मीनिंग का वर्ड क्या होगा वो बताना है, राइट। तो ऑप्शंस तो आ गए हैं आपके सामने। ओबीस जिसका मीनिंग होता है मोटा, इसका क्या हो सकता है? लार्ज मतलब बड़ा, आप जानते हैं। स्टाउट, इसे पढ़ते हैं स्टाउट, लिख दिया उच्चारण। स्टाउट मतलब भी होता है ओबीस जैसा मीनिंग वाला ही मोटा। स्लिम, स्लिम का मतलब होता है दुबला पतला, दुबला पतला। Last one is greasy, greasy का मतलब होता है चिकना।
ठीक है, तो अब बताइए, वर्ड है ओबिस, हिंदी होती है मोटा, तो इन चारों में से कौन सा ऐसा वर्ड है जो उल्टा मीनिंग रख रहा है? दुबला पतला, मोटा का दुबला पतला होता है, आप जानते हैं, तो स्लिम इसका आंसर होना चाहिए। Okay, slim is the answer. Seventeen number question, banner. What is banner? Banner का यहाँ बताना है हमें SYNONYMS. SYNONYMS क्या होगा बैनर का, ये हमें बताना है। ओके, बैनर का मतलब क्या होता है? बैनर आप देखते हैं ना, प्रचार के लगाया रहता है, तो ऑप्शंस आपके सामने है, मार्च, रैली, पोस्टर, प्रोटेस्ट। समझ गए होंगे, बैनर से प्रचार होती है, पोस्टर से प्रचार होती है, यही आंसर इसका होगा। बट मार्च, मार्च का मतलब क्या होता है? मार्च का हिंदी भी तो चाहिए हमें। मार्च का हिंदी मीनिंग होता है जुलूस। रैली की हिंदी मीनिंग है जमघट। पोस्टर का पोस्टर, और प्रोटेस्ट का मतलब विरोध। विरोध करना भी होता है और विरोध भी होता है। यहाँ नाउन की बात करें इसलिए विरोध। तो बैनर का अब बताइए SYNONYMS क्या होगा? बैनर का पोस्टर हो जाएगा। ओके, किसी चीज़ का प्रचार करने के लिए पोस्टर और बैनर छपवाते हैं हम, तो वही एक ही जैसा मीनिंग का कार्य करने वाला दोनों वर्ड है, तो SYNONYMS हो जाएगा बैनर का poster. Is C. Eighteenth number, A B को पढ़ते हैं अब, और एस ओ एल बी को पढ़ते हैं जल्व। और लिखूं तो ऐसे लिखते हैं अब जल्व। अब जल्व का मतलब होता है दोष मुक्त करना, दोष मुक्त करना, ये इसका मीनिंग। अब हमें इस वर्ड का ऑब्जर्व का हमें सिलेक्ट करना है, जो फोर ऑप्शंस आएंगे उनमें से SYNONYMS क्या होगा, उनमें से एक SYNONYMS क्या होगा। अक्यूज, अक्यूज का मतलब क्या होता है? जल्ब का तो पता हो गया। अक्यूज का मतलब होता है दोष लगाना, दोष लगाना, अक्यूज का मतलब हो गया। ठीक है, SYNONYMS करना है हमें ऑब्जर्व का, यहाँ दोष लगाना उल्टा हो गया ना। फिर देखिए बी नंबर को सही से प्रोनाउंस करना सीखना। सी ओ एन को पढ़िए कन, टी ओ एम एन में एन साइलेंट होता है तो डेम पढ़ते हैं, कंडेम। इसको लिख देता हूँ मैं, सही सीख लीजिए, कंडेम। बहुत सारे लोग कंडेम न पढ़ते हैं, इसको जो गलत है। कंडेम का मतलब होता है निंदा करना, तो मतलब होता है निंदा करना। देन सी ही अटैक, अटैक का मतलब तो आप जानते हैं आक्रमण करना, आक्रमण। फिर है पार्डन, पार्डन मतलब होता है क्षमा करना। तो आप बताइए अभी कि अब्जल्व जिसका मतलब दोष मुक्त करना, इन टर्म से क्या होगा? दोष लगाना तो होगा नहीं, काट दिया। कंडेम मतलब निंदा करना, दोष मुक्त करना, निंदा करना, निंदा तो दोष लगाने वक्त करते हैं ना, होगा। अटैक आक्रमण करना कहीं भी संबंध नहीं है, एक ही बचा है, यही होगा, दोष मुक्त करना, क्षमा करना, मतलब जो था उसे है ना दोषमुक्त करते हैं तभी क्षमा होती है एक तरह से कहें तो। तो similar meaning, near nearest similar meaning इसी का है, आंसर डी होना चाहिए, एंड आंसर डी है। नाइनटीन्थ नंबर है आपके सामने। F E C U N D को पढ़ते हैं फेकंड, फेकंड इसे पढ़ते हैं फेकंड। फेकंड का मतलब होता है उपजाऊ, इसका मतलब होता है उपजाऊ। बोलते बोलते ना अभी सांस लेना, उपजाऊ, फेकंड मतलब उपजाऊ। इसका करना है ANTOYMS क्या होगा, इसे हमें बताना है, इसका ANTOYMS क्या होगा, मतलब उल्टा मीनिंग वाला फोर ऑप्शंस में से क्या हो सकता है। देखिए बैरन है, बैरन मतलब होता है क्या, बैरन का मीनिंग आप जानते हैं ऊसर, इसका मीनिंग होता है ऊसर, ठीक है। पोलाइट का मीनिंग आपको पता है, नम्र का मीनिंग होता है नम्र। फिर है इसके बाद का जीनियल, जी ई को एक बार पढ़िए और एन आई ए एल को दूसरी बार में, जीनियल। इसकी, इसका जो मीनिंग है जीनियल का, मिलनसार, ये बहुत अच्छा वर्ड है मिलनसार, ये याद रखिएगा स्पेलिंग से, और ये वर्ड आ सकता है कहीं भी। जीनियल मतलब मिलनसार। देन आर यू डी को पढ़ते हैं रूड, रूड का होता है हिंदी अशिष्ट। तो अब बताइए उपजाऊ का उल्टा क्या होगा, उसर, है ना। यहीं पे काम खत्म हो गया है इसका। नाउ ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन और आज का लास्ट नंबर, तो हारमोनी वर्ड है हार, M O N Y money, harmony का क्या होगा ANTOYMS. अब पूछ रहा है ANTOYMS क्या होगा हारमोनी का, ये बताना है। हारमोनी इसे बोलते हैं, हारमोनी ऐसे कर सकते हैं, हार, हारमोनी का मतलब कह सकते हैं सद्भाव, मेल मिलाप भी कह सकते हैं, मेल मिलाप का हिंदी। ऑप्शन आपके सामने आ गए हैं। ऑप्शन पहला, पहला करना उच्चारण सीखना है ठीक से। पहला को पढ़ते हैं रायपोर, बस आर ए को राय और P P O R, T silent होता है वो पढ़िए, पी पी ओ आर को पढ़िए पोर, रायपोर, ये पढ़िए रायपोर। रायपोर का मतलब होता है तालमेल, ताल। फ्रेंडशिप का मतलब जानते हैं आप, पीस का मतलब शांति, और लास्ट वन जो वर्ड है एच ए टी को पढ़ते हैं हेट, आर ई डी को पढ़ते हैं रेड। हेटरेड मतलब क्या होता है, रेड मतलब द्वेष, घृणा, है ना। हेटरेड मतलब द्वेष, घृणा। और बहुत सिंपल वर्ड कहें तो इसका मतलब नफरत, नफरत। तो बताइए अभी हारमोनी हिंदी है मेल मिलाप का उल्टा मीनिंग का क्या, तालमेल।
मेल मिलाप का तालमेल, तो एक ही जैसा मीनिंग का है तो ये उल्टा मीनिंग हो नहीं रहा है। फ्रेंडशिप मतलब दोस्ती, ये भी एक ही मीनिंग का है, इसे भी क्रॉस कर सकते हैं। पीस मतलब शांति, ये भी कर सकते हैं। मेल मिलाप का नफरत, हेट्रेड इसका आंसर हो जाएगा। देखते हैं, हाँ यही आंसर, ठीक है। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम 21 से 30 कंप्लीट करेंगे। जो ये SYNONYMS ANTOYMS हैं, SSC CGL पर फोकस्ड है, लेकिन जो भी एग्जाम जिसमें SYNONYM ANTOYMS पूछा जाता है वहाँ पे पूरा ये काम करेगा। Thank you, thank you very much.